अस्सलामुअलैकुम आप सभी को। मैं Saima Khan, मेरे इस चैनल Saima Ke Dastarkhan में आप सभी का welcome करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक नई रेसिपी जिसका नाम है प्याज की पत्ती की सब्जी। प्याज की पत्ती को इंग्लिश में Spring Onion भी कहते हैं। ठंड के दिनों में ही ज़्यादातर प्याज की पत्तियाँ देखने को मिलती हैं। हरी प्याज की पत्तियाँ सर्दियों के दिन में खाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जैसे कि इसे खाने से हमारे शरीर की इम्यूनिटी भी मजबूत होती है और ब्लड शुगर भी कंट्रोल में रहता है और इसे खाने से ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहता है। हरी प्याज की पत्तियाँ खाने से डाइजेशन सिस्टम भी स्वस्थ रहता है। तो चलिए हम प्याज की पत्तियों की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। ये हमने लिया है एक पाव हरी प्याज की पत्तियाँ। ये हमने आधा पाव चना की दाल को हमने धो के और इसे हमने निकाल के इसे भी हमने रख लिया है। ये हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज को बारीक बारीक काट के इसे भी हमने रख लिया है। ये हमने दो हरी मिर्च को भी बारीक काट के रख लिया है। ये हमने तीन सूखी मिर्च को भी तोड़ के इसे भी हमने रख लिया है। ये चार मीडियम साइज़ के टमाटर को भी हमने काट के रख लिया है। ये हल्दी है और ये हमने नमक भी निकाल के रख लिया है। ये हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। तो चलिए ये हम Spring Onion काट के आपको दिखाते हैं। देखिए इस तरह हमें इसे बारीक बारीक काटना है। आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से हमें इसे एकदम बारीक बारीक काटना है। आप लोगों के पास अगर चॉपर वगैरह होगा तो आप लोग उसमें भी इसे काट सकते हैं। देख सकते हैं आप लोग, ये हम अपने हाथों से ही इसे कितने अच्छे से बारीक बारीक काट रहे हैं। तो ये हमने सभी Spring Onions को बहुत ही अच्छे से काट के और इसे धो के हम रख लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। अब उसके बाद हम एक कढ़ाई में तेल गर्म करेंगे लगभग टू टेबल स्पून और उसके बाद हम उसमें सूखी लाल मिर्च को डाल देंगे। देखिए गैस के फ्लेम को हमने हाई में ही रखना है। इसके बाद ये हल्का सा थोड़ा सा ब्राउन हो जाए, देखिए आप लोग देख सकते हैं ये हल्का ब्राउन हो रहा है, ये हल्का ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसमें जो हमने प्याज काट के रखा था उसको भी हम इसमें डाल देंगे। देखिए हमने डाल दिया है।
और उसके बाद हम हरी मिर्च को भी जो काट के रखे थे उसे भी हम उसमें डाल दे रहे हैं, देखिए। और इस तरह से हम इसे चलाते रहेंगे, देखिए इस तरह से हम इसे चलाते रहेंगे जब तक ये लाइट ब्राउन ना हो जाए। देखिए ये हमारा प्याज लाइट ब्राउन हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये पक चुका है। अब इसके बाद हम इसमें टमाटर डालेंगे। देखिए ये हमने इसमें टमाटर डाल दिया है, इसे एक बार चला देंगे, देखिए इस तरह से। और इसके बाद हम इसमें वन टीस्पून से थोड़ा सा कम इसमें हम हल्दी पाउडर डाल दे रहे हैं, देखिए। इसके बाद हम इसमें वन टीस्पून नमक डाल देंगे। देखिए आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से हमने इसे डाल दिया है। अब इसके बाद हम इसे लो फ्लेम में 10 मिनट के लिए ढक देंगे। ये 10 मिनट हो चुके हैं और आप लोग देख सकते हैं जो टमाटर है वो हल्का सा गल चुका है, लेकिन अभी हम इसे अच्छे से एक बार मैश कर देंगे ताकि ये और अच्छे से गल जाए। देखिए इस तरह से हम इसे प्रेस करते हुए इसे हम मैश कर रहे हैं अच्छे से, बहुत ही अच्छे से इसे हम मैश कर रहे हैं, देख सकते हैं आप लोग। ऐसा करने से टमाटर बहुत ही अच्छे से गल जाता है। इसके बाद हम इसे लगभग 10 मिनट के लिए लो फ्लेम में फिर ढक देंगे। ये 10 मिनट हो चुके हैं और हमारा टमाटर बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से पक चुका है। ये जो हमारे टमाटर के मसाले हैं ये बहुत अच्छे से पक चुके हैं। अब इसके बाद हम इसमें प्याज की पत्तियों को डालेंगे। देखिए इस तरह से हम इसमें प्याज की पत्तियों को डाल रहे हैं। <clears throat> इस तरह से हम इसमें प्याज की पत्तियों को डाल देंगे सभी और इसे हल्के हाथों से हम चला देंगे। और गैस के फ्लेम को हम अब मीडियम में कर देंगे। देखिए इस तरह से हम इसे चला देंगे, सभी मसालों को अच्छे से हम प्याज की पत्तियों में मिला देंगे और इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। ये पाँच मिनट हो चुके हैं और ये जो प्याज की पत्तियाँ हैं ये अभी अभी हल्की सी पक चुकी है, पूरी तरीके से नहीं पकी है। आप लोग देख सकते हैं इस तरह का ये नज़र आ रहा है। इसके बाद फिर हम इसे पाँच मिनट के लिए फिर ढक देंगे। ये पाँच मिनट हो चुके हैं और ये प्याज की पत्ती लगभग 80% पक चुका है, आप लोग देख सकते हैं। ये हमने चना दाल लिया था जो, उसको हमने 80% उबाल के रख लिया था, तो इसे भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। आप लोग देख सकते हैं अच्छे तरीके से इसे हमने मिला देना है, चारों तरफ से अच्छे से इसे हम मिला देंगे। और इसके बाद इसे हम लगभग 10 मिनट के लिए लो फ्लेम में इसे हम पकने देंगे। लगभग 10 मिनट के लिए हम इसे लो फ्लेम में इसे पकने देंगे।
दस मिनट हो चुके हैं और हम इसे एक बार फिर अच्छे से चला देंगे ताकि ये कढ़ाई में चिपके नहीं, इसीलिए हम इसे पलटते हुए एक बार अच्छे से चला देंगे और एक बार इसे अच्छे से हम मिला देंगे ताकि बराबर से ये पके। उसके बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए फिर लो फ्लेम में फिर इसे ढक देंगे। देखिए ये पाँच मिनट हो चुके हैं हमारे और प्याज की पत्तियाँ चना दाल के साथ बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हो चुकी है। ये बहुत ही टेस्टी नज़र आ रहा है। आप लोग इस ठंड में इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए, इंशाअल्लाह आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। ठंड के दिनों में इसे खाने के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, तो इसे एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिए, आप लोगों को भी इंशाअल्लाह ज़रूर पसंद आएगा। प्याज की पत्तियाँ ठंड के दिनों में बहुत ही आराम से मार्केट में अवेलेबल हो जाती हैं। आप लोग एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए क्योंकि इसको खाने के बहुत फ़ायदे होते हैं। Hari Pyaaz ki पत्तियाँ खाने से आँखों की रोशनी भी बढ़ती है। इसे आप चावल की रोटी के साथ, गेहूं की रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप चावल के साथ भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है ये। बहुत ही आसान से बनने वाली ये रेसिपी है। आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए, इंशाअल्लाह आप लोगों को भी ज़रूर पसंद आएगा। अगर आप लोगों को मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे इस वीडियो में प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। अगर आप लोग मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए, मेरे सभी वीडियोस को लाइक कर दीजिए और मेरे सभी वीडियोस को शेयर कर दीजिए। Thank you. अल्लाह हाफिज़।